दो सिर वाला जुलाहा। हजारों साल पहले की बात है, एक गाँव में मंथरक नाम का एक जुलाहा रहता था। उसके पास कपड़ा बुनने वाला उपकरण बहुत पुराना था। एक दिन कपड़ा बुनते बुनते वो उपकरण टूट गया। वह इतना पुराना हो गया था कि उसकी मरम्मत करते भी नहीं बन पा रहा था। मंथरक कपड़ा बुनने वाला उपकरण बनाना जानता था, तो नए उपकरण के लिए उचित लकड़ी की तलाश में वह लकड़ी काटने की कुल्हाड़ी लेकर समुद्र तट पर स्थित जंगल की ओर चल दिया। समुद्र के किनारे पहुंचकर उसने एक ऐसे पेड़ की तलाश कर ली जो उसके उपकरण के लिए उचित था। उस पेड़ को देखकर उसने सोचा कि इस पेड़ की लकड़ी से उसका उपकरण तैयार हो जाएगा। यह सोचकर वह उस पेड़ पर चढ़ गया और एक तने को काटने के लिए वह कुल्हाड़ी मारने को ही था कि उस पेड़ की एक अन्य शाखा पर बैठे एक देव ने उससे कहा, ठहरो मंथरक, तुम इस पेड़ को मत काटो। मैं इस पेड़ पर रहता हूँ। यहाँ समुद्र की शीतल हवा मुझे आनंद देती है। तुम्हारा इस पेड़ को काटना उचित नहीं है। दूसरे के सुख को छीनने वाला कभी सुखी नहीं होता। जुलाहे ने कहा, देव, इस समय तो मैं भी लाचार हूँ। लकड़ी के बिना मेरा उपकरण नहीं बन सकता। उपकरण के बिना मैं कपड़ा नहीं बुन सकता। कपड़ा नहीं बुनूँगा तो धन नहीं कमा पाऊँगा। धन के बिना मेरा कुटुंब भूखा मर जाएगा। इसलिए अच्छा तो यह है कि तुम किसी और पेड़ पर रहने लग जाओ। अपने उपकरण के लिए इस पेड़ की शाखाएँ काटना मेरी विवशता है। देव ने कहा, मंथरक, तुम अपने स्थान पर सही हो और मैं तुम्हारे व्यवहार से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम मुझसे कोई भी इच्छित वर मांग लो, मैं उसे पूरा करूँगा। इसके स्थान पर केवल तुम्हें इस पेड़ को नहीं काटना है। मंथरक बोला, यदि यही बात है तो मुझे सोचने के लिए कुछ समय दे दो। मैं अपने घर जाकर अपनी पत्नी और अपने मित्र से सलाह करके मैं तुमसे वर मांगूँगा। देव ने कहा, उचित है, मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूँगा। मंथरक वापस अपने गाँव आ गया। गाँव में पहुँचने के बाद मंथरक की भेंट उसके एक नाई मित्र से हो गई। उसने उस नाई से पूछा, मित्र, एक देव मुझे वरदान दे रहा है। तुम मेरे सच्चे मित्र हो, इसलिए मैं तुमसे पूछने आया हूँ कि तुम बताओ कि मैं उस देव से वरदान में क्या मांगूं।
नाई ने कहा, यदि ऐसा है तो तुम उससे वरदान में राज्य मांग लो। मैं तुम्हारा मंत्री बन जाऊँगा, तब हम सुख से रहेंगे। मंथरक ने कहा, ठीक है, मैं अपनी पत्नी से भी सलाह ले लेता हूँ, उसके बाद वरदान मांग लूँगा। नाई ने कहा, स्त्रियों के साथ ऐसी मंत्रणा करना नीति विरुद्ध होता है। स्त्रियाँ केवल अपना स्वार्थ देखती हैं, उन्हें केवल अपने सुख साधन के अतिरिक्त कुछ भी सूझता नहीं है। अपने पुत्र को भी वह प्यार केवल इसलिए करती हैं कि भविष्य में उसके द्वारा सुख की प्राप्ति हो। मंथरक ने कहा, ठीक है, परंतु मैं अपनी पत्नी से सलाह अवश्य करूँगा, उसके बाद ही कुछ करूँगा। इतना कहकर वह अपने घर चला गया। घर जाकर वह अपनी पत्नी से बोला, प्रिय, आज जंगल में मुझे एक देव मिल गया था। उसका और मेरा वार्तालाप हो गया था। वार्तालाप से वह मुझसे प्रसन्न हो गया था और प्रसन्नता से ही उसने मुझे एक वरदान देने का वचन दे दिया है। मेरे नाई मित्र ने मुझे सलाह दी है कि मैं उससे वरदान में राज्य मांग लूँ। तू बता, क्या मांगूं? उसकी पत्नी ने कहा, राज्य शासन। राज मुकुट तो प्राय कांटों का ताज होता है। संधि, विग्रह आदि से ही राजा को अवकाश नहीं मिलता। यह तो बड़े पचड़े वाला काम है। ऐसे राज्य से क्या फ़ायदा जो हमें सुख ही ना दे। मंथरक ने कहा, प्रिय, तुम्हारी बात तो सही है। राजा राम और राजा नल को भी राज्य प्राप्ति के बाद सुख कहाँ मिला था? हमें भी कैसे मिल जाएगा? किंतु प्रश्न यह है कि राज्य न मांगा जाए तो क्या मांगा जाए? मंथरक की पत्नी ने उत्तर दिया, तुम अकेले दो हाथों से जितना कपड़ा बुनते हो, उससे भी हमारा खर्च पूरा हो जाता है। जरा सोचो, अगर तुम्हारे दो हाथ और हों तो तुम दुगना काम कर सकते हो, तुम दुगना कपड़ा बुन सकते हो। इससे समाज में हमारा मान बढ़ जाएगा। मंथरक को अपनी पत्नी की बात जच गई। वरदान लेने के लिए वह समुद्र तट की ओर चल दिया। उसने सोचा, जब हाथ चार होंगे तो काम देखने के लिए सिर भी तो दो होने चाहिए। ऐसा विचार बनाकर वह उसी पेड़ पर जा पहुँचा और देव से बोला, देव, यदि आप मुझे वर देना चाहते हैं तो मुझे यह वर दे दो कि मैं चार हाथ और दो सिर वाला हो जाऊँ। मंथरक के कहने पर देव ने उसका इच्छित वर दे दिया और उसके दो सिर और चार हाथ हो गए। जब वह गाँव पहुँचा तो लोगों ने दो सिर और चार हाथों वाले विचित्र इंसान को देखा तो वो सब उसे राक्षस समझ बैठे। गाँव पर विपत्ति आने के भय से वह सब राक्षस राक्षस कहकर उस पर टूट पड़े। लोगों ने दूर से ही उसे पत्थरों से इतना मारा कि वह वहीं मर गया। सीख, मित्र की उचित सलाह पर ध्यान देना चाहिए। अगर अपने पास बुद्धि ना हो तो मित्र की सलाह मान लेनी चाहिए। ऐसी ही पंचतंत्र की कहानियाँ सुनने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।
जय श्री राम।